Hello friends, welcome to our channel multi rose life. दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे अंकुरित मूंग के फ़ायदों के बारे में। अंकुरित मूंग को खाने के कई फ़ायदे हैं। इस बारे में आपने बहुत लोगों से सुना होगा, लेकिन बहुत कम ही लोग हैं जो इसे खाने का मन बनाते हैं। वजह है इसका स्वाद। अगर थोड़ी सी मेहनत और प्रयोग किया जाए तो अंकुरित मूंग सेहत के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। तो ऐसे में आपके लिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि अंकुरित मूंग के फ़ायदे क्या हैं। दोस्तों, फ़ायदे बताने से पहले आपसे छोटी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियां सही समय पर आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, बालों को लेकर परेशान हैं तो अंकुरित मूंग से बेहतर कुछ नहीं। आज ही खाना शुरू करें। इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी होता है जो बालों की ग्रोथ के लिए बेहतर है। ये रक्त संचार को बेहतर करता है। फलों और सब्जियों में पाए जाने वाले एंजाइम से 100 गुना ज़्यादा अंकुरित मूंग में पाया जाता है। अंकुरित मूंग की जो सबसे खास बात है वो है कि इसमें काफ़ी सारे एंजाइम होते हैं जो पाचन के लिए बेहतर होते हैं। ये कब्ज़ को भी ठीक करता है, ये मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है। शरीर के सभी अंगों के सही से काम करने के लिए प्रोटीन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, जो कि अंकुरित चीज़ों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इसमें मौजूद फाइबर वज़न कम करने में काफ़ी सहायक है। ये त्वचा को हाइड्रेट रखता है, मुहासे दूर करने में मदद करता है, चेहरे के खराब सेल्स को बनाता है, साथ ही चेहरे पर होने वाली असमय एजिंग को भी कम करता है। इतने सारे फायदे जानने के बाद आप अंकुरित मूंग को ज़रूर खाना चाहेंगे। हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताते हैं जिससे बोरिंग लगने वाली ये मूंग कैसे स्वादिष्ट लगने लगेगी। दोस्तों, इसे सलाद के रूप में खाएं तो बेहतर होगा। इन्हें पकाने, भूनने या तलने से इसके पोषक तत्व मर जाते हैं। ऐसे में सबसे बेहतर है कि इन्हें अच्छे से धुलकर सलाद की तरह खाएं। इस सलाद में आप टमाटर, प्याज, खीरा भी काट कर डाल सकते हैं। इसके अलावा ज़रूरत के हिसाब से नमक और चाट मसाला डाल सकते हैं। कुछ लोग इसमें नींबू का प्रयोग भी करते हैं। इसके अलावा अगर इस तरह से खाकर बोर हो चुके हैं तो हल्के से मक्खन में इसे भूनें, ऊपर से टमाटर और प्याज डालें और थोड़ा सा पनीर डालें। अंकुरित मूंग ऑमलेट के साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं। अब आपको ये भी बता देते हैं कि अंकुरित मूंग कैसे तैयार किया जाता है। दोस्तों, मूंग को अंकुरित करने के लिए पहले मूंग को साफ कर लें और 6 से 8 घंटे के लिए पानी में भिगो दें। मूंग को दोबारा धोकर पानी में छान लें। बाद में गीले सूती कपड़े में लपेटकर 10 से 12 घंटे के लिए लटका दें। ये जब तक आपको अंकुर ना दिखने लगे, कपड़ा सूखने पर पानी छिड़कते रहें। छोटे अंकुर आने पर यह खाने के लिए तैयार है। अगर आपको इसे घर में बनाने का समय नहीं है तो आप अंकुरित मूंग को बाजार से भी खरीद सकते हैं। दोस्तों, जब कुछ दिन इसे आप खाएंगे तो होने वाले फ़ायदे देख इसे आप रेगुलर खाने लगेंगे। तो दोस्तों, यह हमने आपको बताया अंकुरित मूंग के गजब फ़ायदे और किस तरह साधारण अंकुरित मूंग को टेस्टी बनाया जाता है। उम्मीद है ये जानकारियाँ आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। ऐसी ही और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आज ही हमारे चैनल multi rose life को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Bye, take care, be happy. धन्यवाद।